Business News is brought to you by Winner Institute.
नमस्कार, मैं भाग्यश्री। INBCN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है।
एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक को लेकर आई बड़ी खबर। फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक का मर्ज एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक में किया जाएगा। मिल गया सेलो का आईपीओ पहले ही दिन जाएगा सात सौ पचास रुपए के पार। जीएमपी कर रहा तगड़े फायदे का इशारा।
आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का चालू वित्त वर्ष की दूसरी तिमाही में शुद्ध लाभ 35 प्रतिशत बढ़कर सात सौ इक्यावन करोड़ रुपए हो गया। आईडीएफसी बैंक ने शेयर बाजारों को दी गई सूचना में कहा कि एक साल पहले के समान तिमाही में उसका शुद्ध लाभ पाँच सौ छप्पन करोड़ रुपए रहा था।
जुलाई सितंबर तिमाही में बैंक की कुल आय बढ़कर आठ हजार सात सौ छियासी करोड़ रुपए पर हो गई, जबकि साल भर पहले समान समय में यह छह हजार पाँच सौ इकतीस करोड़ रुपए थी। बैंक की सितंबर तिमाही में शुद्ध ब्याज आय एनआईआई बत्तीस प्रतिशत बढ़कर तीन हजार नौ सौ पचास करोड़ रुपए हो गई। पिछले साल की समान तिमाही में यह तीन हजार दो करोड़ रुपए थी। समीक्षाधीन तिमाही में बैंक का शुद्ध ब्याज मार्जिन बढ़कर छह दशमलव बत्तीस प्रतिशत हो गया, जो सितंबर 2022 तिमाही में पाँच दशमलव तिरासी प्रतिशत था। इस दौरान बैंक की गैर निष्पादित संपत्तियां यानी एनपीए घटकर कर्ज का दो दशमलव ग्यारह प्रतिशत होने से संपत्ति गुणवत्ता बेहतर हुई है। पिछले साल की समान अवधि में बैंक का एनपीए तीन दशमलव अठारह प्रतिशत था।
दवा कंपनी फाइजर लिमिटेड का चालू वित्त वर्ष की दूसरी तिमाही में शुद्ध लाभ बावन दशमलव ग्यारह प्रतिशत घटकर एक सौ अड़तालीस दशमलव छियानवे करोड़ रुपए हो गया। कंपनी ने यह जानकारी दी है।
कंपनी ने बीते वित्त वर्ष के समान तिमाही में तीन सौ ग्यारह दशमलव शून्य सात करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ कमाया था। फाइजर ने शेयर बाजार को दी जानकारी में बताया कि बीती तिमाही में कंपनी की परिचालन आय नौ दशमलव छिहत्तर प्रतिशत घटकर पाँच सौ पचहत्तर दशमलव इक्कीस करोड़ रुपए रह गई, जो पिछले वित्त वर्ष के समान तिमाही में छह सौ सैंतीस दशमलव सैंतालीस करोड़ रुपए था। कंपनी का कुल व्यय पाँच दशमलव सड़सठ प्रतिशत घटकर चार सौ दस दशमलव छिहत्तर करोड़ रुपए रहा। जुलाई सितंबर तिमाही में कंपनी की कुल आय सालाना आधार पर सात दशमलव बासठ प्रतिशत घटकर छह सौ ग्यारह दशमलव अट्ठाईस करोड़ रुपए रह गई।
गैर बैंकिंग वित्तीय company TVS credit services limited का चालू वित्त वर्ष की दूसरी जुलाई सितंबर तिमाही का शुद्ध लाभ 40 प्रतिशत बढ़कर एक सौ चौंतीस करोड़ रुपए पर पहुंच गया है।
एक साल पहले समान तिमाही में कंपनी ने छियानवे करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ दर्ज किया था। कंपनी ने कहा कि 30 सितंबर 2023 को सप्ताह छमाही में उसका शुद्ध लाभ दो सौ बावन करोड़ रुपए रहा है। सितंबर 2023 तक कंपनी के प्रबंधन के तहत संपत्तियां पिछले वर्ष के समान अवधि के 20,602 करोड़ रुपए से बढ़कर 23,516 करोड़ रुपए हो गई। समीक्षाधीन तिमाही के दौरान कंपनी की कुल आय एक करोड़ रुपए रही। एक बयान में शहर की कंपनी ने कहा कि उच्च खपत और सरकार के बुनियादी ढांचे में खर्च की वजह से ऋण की मांग मजबूत बनी हुई है। बयान में कहा गया है कि सितंबर में समाप्त छमाही में उपभोक्ता कर्ज की मजबूत मांग से उसके कारोबार में उल्लेखनीय बढ़ोतरी हुई है। तीस सितंबर को समाप्त छह महीने की अवधि के दौरान कंपनी ने 20 लाख नए ग्राहक जोड़े। इससे कंपनी के कुल ग्राहकों की संख्या एक दशमलव दो करोड़ से अधिक हो गई है।
स्मॉल फाइनेंस बैंक सेक्टर में रविवार को बड़ी जानकारी सामने आई है। आने वाले समय में फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक का विलय एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक में किया जाएगा।
एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई थी। इस मीटिंग में बोर्ड के सदस्यों ने फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक को मर्ज करने की मंजूरी दे दी है। बता दें कि सोमवार को कंपनी के शेयर शुरुआती कारोबार में गिरावट के साथ ओपन हुए हैं। सुबह नौ बजकर बीस मिनट पर AU small finance bank share एक दशमलव इक्यासी प्रतिशत की गिरावट के साथ छह सौ सत्तासी दशमलव तीस रुपए के लेवल पर बीएसई में ट्रेड कर रहे थे। मर्जर 1 फरवरी 2023 या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से दी गई तारीख पर किया जाएगा। मर्जर के बाद फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक के निवेशकों को 2000 शेयर पर एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के पाँच सौ उनासी शेयर दिए जाएंगे। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का मार्केट कैप पैंतालीस हजार पाँच सौ तिरानवे दशमलव चौबीस करोड़ रुपए का है। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर राजस्थान के जयपुर शहर में है। कंपनी के पास कुल 1000 शाखा है। वहीं इस स्मॉल बैंक के पास 30 लाख कस्टमर है। तीस सितंबर तक के डाटा के अनुसार एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का कुल एसेट पंचानवे हजार नौ सौ सतहत्तर करोड़ रुपए का है। इसमें नेटवर्थ ग्यारह हजार सात सौ तिरसठ करोड़ रुपए का है। वहीं फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक का टोटल एसेट चौदह हजार सात सौ सतहत्तर करोड़ रुपए का है और नेटवर्थ एक हजार पाँच सौ उनचालीस करोड़ रुपए का है। बता दें कि सितंबर तिमाही की शेयर होल्डिंग के अनुसार एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी पच्चीस दशमलव उनपचास प्रतिशत है, जबकि फिनकेयर में प्रमोटर्स के पास अठहत्तर दशमलव अट्ठावन प्रतिशत हिस्सा है।
Consumer product company Cello World का आईपीओ खुल गया है। कंपनी का आईपीओ 1 नवंबर 2023 तक सब्सक्रिप्शन के लिए खुला रहेगा। सेलो वर्ल्ड के आईपीओ का प्राइस बैंड 617 से 648 रुपए है।
ग्रे मार्केट सेलो वर्ल्ड के आईपीओ पर बुलिश है। कंपनी के शेयर ग्रे मार्केट में अभी करीब 20% प्रीमियम पर ट्रेड कर रहे हैं। सेलो वर्ल्ड के शेयर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्ट होंगे। सेलो वर्ल्ड के आईपीओ का प्राइस बैंड 617 से 648 रुपए है। वहीं कंपनी के शेयर ग्रे मार्केट में 120 रुपए के प्रीमियम पर ट्रेड कर रहे हैं। अगर कंपनी के शेयर 648 रुपए के अपर प्राइस बैंड पर अलॉट होते हैं तो सेलो वर्ल्ड के शेयर सात रुपए की रेंज में लिस्ट हो सकते हैं। यानी कंपनी के आईपीओ में पैसे लगाने वाले इन्वेस्टर्स को पहले ही दिन करीब 20 परसेंट का फायदा हो सकता है। सेलो वर्ल्ड अपनी आईपीओ में एम्प्लॉइज को हर शेयर पर इकसठ रुपए का डिस्काउंट दे रही है। आईपीओ में सेलो वर्ल्ड के शेयरों का अलॉटमेंट 6 नवंबर को फाइनल हो सकता है। वहीं कंपनी के शेयर 9 नवंबर को एक्सचेंज में लिस्ट हो सकते हैं। कंपनी के आईपीओ में रिटेल इन्वेस्टर्स कम से कम एक लॉट और अधिकतम तेरह लॉट के लिए दाव लगा सकते हैं। आईपीओ की एक लॉट में तेईस शेयर है, वहीं तेरह लॉट में दो सौ निन्यानवे शेयर है, यानी इन्वेस्टर्स को कम से कम चौदह हजार नौ सौ चार रूपए लगाने होंगे। कंपनी में फिलहाल इन्वेस्टर्स की हिस्सेदारी 100 परसेंट है, जो कि आईपीओ के बाद इक्यानवे दशमलव आठ परसेंट रह जाएगी। कंपनी के शेयरों की फेस वैल्यू पाँच रुपए है। सेलो वर्ल्ड प्रमुख रूप से writing instruments and stationery, moulded furniture, consumer houseware एवं रिटेल प्रोडक्ट्स इन तीन कैटेगरीज में डील करती है।
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक को लेकर आई बड़ी खबर, फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक का मर्ज एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक में किया जाएगा। मिल गया सेलो का आईपीओ पहले ही दिन जाएगा सात सौ पचास रुपए के बाद। जेएमपी कर रहा तगड़े फायदे का इशारा।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ताजा खबरों के लिए देखते रहिए INBCN NEWS. नमस्कार।